नमस्कार, वर्धमान ओपन यूनिवर्सिटी के डिजिटल डिपॉजिटरी के इस कार्यक्रम में मैं Dr Harish Kumar आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ। और आज मैं आपसे बातें करना चाहता हूँ एडवर्टाइजिंग डेफिनेशंस, Media Tool और उसके Practices के बारे में। जैसा कि एडवर्टाइजिंग के बारे में कहा जाता है कि it is paid form of communication in which we can easily identify the sponsor. तो सबसे बड़ी खासियत एडवर्टाइजिंग या विज्ञापन के साथ ये है कि ये एक इस तरह का संप्रेषण है कि जिसके लिए हमें कुछ पैसे पे करने पड़ते हैं और इसमें हम कौन इस एडवर्टीजमेंट, कौन इस विज्ञापन को स्पॉन्सर कर रहा है, ये भी हम आसानी से पता लगा सकते हैं। लेकिन दूसरी तरफ कुछ और भी, अ, टूल हैं, जैसे कि जनसंप्रेषण, जिसे हम पीआर कहते हैं, जिसमें कि हमें किसी तरह के पैसे को खर्च करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है और इसमें हमें न्यूज़ और व्यूज़ के बीच जो एक तरह का गैप है, इस चीज़ को भी हम पता नहीं लगा पाते हैं। वहीं दूसरी तरफ एडवर्टीजमेंट में हमें ये पता चल जाता है कि किस कंपनी ने विज्ञापन को स्पॉन्सर किया हुआ है। दूसरी सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि in advertising we create a message and sending it to someone hoping that the person will behave in a certain way. सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि हम इस उद्देश्य से अपने, अ, मैसेज को भेजते हैं कि सामने वाला भी जो हमारा उद्देश्य है उस उद्देश्य की प्रतिपूर्ति करेगा और उसके अकॉर्डिंग, उसके अनुसार उसका व्यवहार होगा। अगर हम कहते हैं कि इस प्रोडक्ट को खरीदना है तो सामने वाला उस प्रोडक्ट को खरीदने के लिए आगे आए। अगर हम ये चाहते हैं कि विज्ञापन के द्वारा हम अपना, अपनी एक अच्छी इमेज एक सोसाइटी में बनाएँ, तो ऐसा भी संभव है। अब हम बात करते हैं कि रोल ऑफ एडवर्टाइजिंग के बारे में, जिसमें कि सबसे महत्वपूर्ण रोल है इन कम्युनिकेशन। संचार में सबसे महत्वपूर्ण रोल एडवर्टाइजिंग का रोल है। और अगर हम संचार की बात करें तो संचार के बारे में कहा जाता है कि संचार वो है जिसके द्वारा हम अपनी बातों को अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाते हैं, या अगर हम इस, इसके डेफिनेशन की बात करें तो communication is a process through which we use to share our ideas and information with others. इसी तरह से एडवर्टाइजिंग भी क्या काम करता है, विज्ञापन भी वही काम करता है कि अपनी बातों को अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाने का काम करना, उन्हें इंफॉर्मेशन देना, उन्हें जागरूक करना। साथ ही साथ कई बार हम इस उद्देश्य से भी विज्ञापन करते हैं कि हम लोगों को ये बता सकें कि उन्हें इस प्रोडक्ट के साथ या सर्विस के साथ क्या करना है या कैसे इसका उपयोग करना है। दूसरी महत्वपूर्ण बात अगर हम करें एडवर्टाइजिंग की तो वो है मार्केटिंग में। जैसा कि मार्केटिंग के बारे में कहा गया है कि marketing is a process through which we are going to satisfy the need of the consumer. तो मार्केटिंग के बात के चलते चलते हम इस बात पे आते हैं कि एडवर्टाइजिंग भी ये प्रयास करता है कि कैसे जो कंज्यूमर्स हैं, हमारे उपभोक्ता हैं, उनके नीड को या उनकी जो रुचि है उसके अनुसार हम अपने मैसेज को प्रोवाइड करें, उसके अनुसार अपने सर्विसेज को हम प्रोवाइड करें ताकि जो उनकी नीड नीड है वो सेटिस्फाई हो सके। मार्केटिंग के बारे में एक और महत्वपूर्ण बात है जो कही गई है, marketing is the management of four P's. और ये फोर पीस कौन-कौन से हैं? प्रोडक्ट, प्राइस, प्लेस और प्रमोशन। तो इस प्रकार से किसी प्रोडक्ट के बारे में इंफॉर्मेशन देने का काम भी विज्ञापन करती है। वहीं दूसरी तरफ अगर हम प्राइस की बात करें, उसके मूल्य के बारे में बात करें, तो हमें विज्ञापन से ही पता चलता है कि एक प्रोडक्ट या सर्विस का मूल्य क्या है। और कई बार हम ये देखते हैं कि एक प्रोडक्ट पे हम जितना पैसा खर्च करते हैं उसके अनुसार हमें क्वालिटी मिल रही है या नहीं मिल रही है। तो इस तरह के प्राइस को लेकर के जो जानकारी हमें मिलती है वो भी हमें विज्ञापन के माध्यम से मिलती है। और अगली बात जो है प्लेस। प्लेस का मतलब हमारे डिस्ट्रीब्यूशन चैनल से है या उस स्थान से है जहां पे हम जाकर के प्रोडक्ट या सर्विसेज हम हायर कर सकते हैं। अगर हमें ये पता ना हो कि कहां से हमें एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट मिलेगा तो हमारे लिए परेशानी का सबब हो सकता है। तो ये काम हमें एडवर्टाइजिंग से हमें इस बात की जानकारी मिल जाती है। और अगली बात जो है मार्केटिंग में वो है प्रमोशन। कई बार ये होता है कि हमारा प्रोडक्ट जो है, आ, हमारे पास प्रोडक्ट का बहुत ज़्यादा स्टॉक हो जाता है और हम अपने प्रोडक्ट को सेल नहीं कर पाते हैं। वहां पे हमें ज़रूरी ज़रूरत होती है प्रमोशन की। और प्रमोशन के द्वारा कई बार हम कंज्यूमर को कन्विंस कर देते हैं कि वो ऐसे प्रोडक्ट को भी परचेस कर ले जो जिस तरह का प्रोडक्ट उसके पास पहले से ही है, या we are going for over consumption and it is possible with the help of advertisement. और जैसा कि सबसे महत्वपूर्ण बात है इन पॉलिटिक्स, राजनीति में भी विज्ञापनों का जोर दिनों दिन बढ़ता जा रहा है। सबसे बड़ी बात है कि राजनीतिक विज्ञापन इस तरह के विज्ञापन होते हैं जिससे कि पॉलिटिकल पार्टीज अपनी आइडियोलॉजी के बारे में लोगों तक जानकारी पहुंचाती हैं। साथ ही साथ एक पॉलिटिकल लीडर की जो इमेज है उस इमेज को भी सुधारने का प्रयास करती हैं ताकि अधिक से अधिक लोग अगर उस पॉलिसी से या उस राजनीतिक व्यक्तित्व से प्रभावित हो जाएं तो वो वोट करें। इसके साथ साथ पॉलिटिकल एडवर्टीजमेंट इस तरह का भी एडवर्टीजमेंट कई बार हमारे हमारे सामने देखने को मिलता है जिसमें कि वोटर से ये कहा जाता है कि वो अधिक से अधिक संख्या में आएं और अपने वोटिंग अधिकार का प्रयोग करें। नेक्स्ट जो अगली जो चीज है वो है इन सोसाइटी। किसी भी समाज को जागरूक करने में, किसी भी समाज की जो विभिन्न प्रकार की बुराइयां हैं उसे दूर करने में, या किसी भी समाज में एक तरह की कूपमंडूकता या कह सकते हैं कि एक जो रिजिडनेस होती है उसे दूर करने का एक प्रयास एडवर्टीजमेंट के माध्यम से हम करते हैं। और आजकल एक कॉन्सेप्ट जो है सोशल एडवर्टाइजिंग का, सोशल एडवर्टाइजिंग का कॉन्सेप्ट जो बहुत ही महत्वपूर्ण कॉन्सेप्ट है, ये हमारे किसी भी समाज को बदलने में, समाज को जागरूक करने में और समाज में किसी मुद्दे के प्रति जागरूकता बढ़ाने में निश्चित रूप से विज्ञापन हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान हमारे लिए कर रहे हैं। और ऐसा हम कई विज्ञापनों में हमने ऐसे, ऐसा देखा है, चाहे कि वो पल्स पोलियो का विज्ञापन हो। और आज बड़ी खुशी की बात है कि पल्स पोलियो की विज्ञापन ने एक अपनी अलग एक पहचान बनाई है। और सबसे महत्वपूर्ण बात है कि इन डेमोक्रेसी, जैसा कि लोकतंत्र के बारे में कहा गया है जन, जनता से जनता के द्वारा और जनता के लिए, तो अगर हम अपने अधिकारों को पहचानेंगे और लोकतंत्र के बारे में हमारी जो एक सोच है, उस सोच को अगर मजबूती प्रदान करने की कोशिश करेंगे तो निश्चित रूप से विज्ञापन उसमें कहीं ना कहीं सहायक होते हैं, जो हमें हमेशा जागरूक करते हैं कि हमें अपने अधिकारों का प्रयोग करना है, हमें सही कैंडिडेट को वोट करना है, साथ ही साथ हमारे सामने अगर किसी तरह की कोई परेशानी आए तो कैसे हमें उन्हें दूर करना है। आजकल एनवायरनमेंट का एक एक ऐसा मुद्दा बन चुका है जिसके लिए बात होती है एनवायरमेंटल प्रिजर्वेशन की, और निश्चित रूप से कई इस तरह के कई विज्ञापन जो हमें वनों को काटने से रोकते हैं या हमें जलों के जल के संरक्षण के बारे में बताते हैं या हमें हमारी धरती को कैसे हम ज़्यादा हरा भरा बनाएं इस बारे में हमें हमारी सोच को आगे बढ़ाते हैं। तो इन सभी रूपों में विज्ञापन निश्चित रूप से एक बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है। अगर हम बात करें कि कौन-कौन से ऐसे माध्यम हैं जिनका विज्ञापन उपयोग करते हैं, तो निश्चित रूप से सबसे महत्वपूर्ण बात आजकल जो है जिसे हम कहते हैं मास मीडिया, जिसके द्वारा हम अधिक से अधिक लोगों तक अपनी बातों को पहुंचाते हैं, चाहे वो टेलीविज़न का माध्यम हो जिसमें कि हमें ऑडियो और विजुअल दोनों ही तरीके से हम अपने विज्ञापन को संप्रेषित करते हैं और निश्चित रूप से ये ज़्यादा ही आकर्षक होता है। और अगर प्राचीन काल से हम पहले पहले की बात करें तो रेडियो भी एक बहुत बड़ा या बहुत ही कह सकते हैं बहुत ही पॉपुलर माध्यम रहा है और ख़ास तौर पर गाँवों में और हरित क्रांति में रेडियो ने एक निश्चित रूप से अपना अपनी एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। और आज इसके अलावा अगर हम मैगजीन की बात करें, मैगजीन और न्यूज़पेपर्स जो प्रिंट मीडिया के एक माध्यम हैं, इनमें भी हमें लगातार ही विज्ञापन देखने को मिलते हैं, जिसके द्वारा हम अपना मन बनाते हैं कि किस तरह का प्रोडक्ट हमें खरीदना है, किसे हमें वोट करना है, कैसे हमें सोसाइटी को जागरूक करना है। और सबसे महत्वपूर्ण बात है कि आजकल एक नौ माध्यम जिसे हम कह सकते हैं इंटरनेट, इंटरनेट पे भी हमें बहुत ढेर सारी विज्ञा कह सकते हैं कि विज्ञापन देखने को मिलते हैं। तो निश्चित रूप से इन सारे माध्यमों के उपयोग के द्वारा अगर हम विज्ञापन करते हैं तो विज्ञापन न सिर्फ प्रोडक्ट और सर्विसेज इन सबको एक संप्रे इन सब के बारे में एक जानकारी बढ़ाने का एक माध्यम है, बल्कि समाज को जागरूक, समाज को एक दिशा देने वाला और समाज को मोबिलाइज करने वाला भी एक तरीका हमारे सामने है। तो आज के लिए बस इतना ही। इसी के साथ मुझे दीजिए अनुमति। नमस्कार।